हेलो फ्रेंड्स मैं आपकी दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वेल्ट पर दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि बाहर की यानि की आउट ओफ इंडिया की महिलाएं कई बार अपने चेहरे को उतने अच्छे तरीके से मेंटेन नहीं कर पाती हैं जितना की भारतिय महिला यानि की इंडियन विमन्स अपने आपको एफर्टलेस्ली कर लेती हैं दोस्तों बाहर की महिलाएं अपने चेहरे को अच्छा बनाने के लिए ज्यादा से ज्यादा ब्यूटी प्रोडक्स और मेकप पफोकस करती हैं या फिर अगर इससे ज्यादा भी उन्हें किसी चीज की जरुत हो तो वो सर्जरी करवा लेती हैं लेकिन क्या आप जानते हैं इंडियन वुमिन्स बिना सर्जरी के भी सालों साल तक जवा दिखाए देती हैं अब आप सोच रहे होंगे कि भारत के बाहर इतनी development होने के बावजूद भी वो महिलाएं अपने आपको maintain नहीं कर पाती हैं अब इसका राज बिलकुल सीधा सा है भारती महिलाओं के पास काम काज काफी ज्यादा होता है वो घर के काम समहाँती हैं ऑफिस के काम समहाँती हैं हाला कि ये दोनों चीज़े आउट उफ इंडिया की महिलाएं भी करती हैं क्योंकि महिलाओं का काम चाहे इंडिया का हो या बाहर का हो एक जैसा ही होता है लेकिन जब बात आती है सुन्दर्ता को परखने की तो इंडियन विमन्स हमेशा घरेलून उसको पर ज्यादा फोकस करती हैं और अगर उनके घरेलून उसके हिट हो जाते हैं तो अपने चहरे को चमकाने के लिए वो जड़ा सा मेकप भी अपने चहरे पर लगा लेती हैं चलिए आज जानता है कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो आउट ओफ इंडिया की महिलाईं कभी भी नहीं सोचती हैं और ना ही उन्हें घरेलू तरीकों में ढाल कर अपने चहरे पर इस्तिमाल करती हैं जैसे की केसर दोस्तो केसर कितना रिच ड्राइफ रूट है ये हर कोई जानता है अगर केसर का फेस पैक हम अपने चहरे पर और बॉड़ी पर लगाएं जिनकी वज़े से उनका बाजार जाकर कॉस्मेटिक की शौक पर जाने का समय भी बचता है और वो अपने मनी को भी सेव कर लेती हैं इसे लिए वो हमेशा सुन्दर और जमा दिखाई देती हैं सो दोस्तों यही राज है भारते महिलाओं को हमेशा सुन्दर दिखने का मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजासत लेती हूँ